नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gola education point पर। तो साथियों, आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि railway ECR Patna जो apprentice की भर्ती है उसके जो online form है वो online होना प्रारंभ हो गए हैं। 10/11/2023 से online होना प्रारंभ हो गए हैं और 9/12/2023 तक इसके जो form हैं वो online भरे जाएंगे। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए सौ रुपये इसकी जो फीस है वो रखी गई है। एससी, एसटी, पीएच और सभी कैटेगरी की महिलाओं के लिए जो कोई है कोई भी फीस नहीं है। बाकी इसकी जो टोटल पोस्टें हैं apprentice की अठारह सौ इक्यावन पोस्टें हैं। हाई स्कूल वाले और आईटीआई वाले डाल सकते हैं। तो कहाँ कहाँ कितनी कितनी पोस्टें हैं वो चीज़ आप लोग इसके नोटिफिकेशन जो है उसमें आप लोग रीड करके देख सकते हैं कि किस डिवीज़न में कितनी कितनी पोस्टें हैं। बाकी मैं आप लोगों को इस वीडियो में इस बताने वाला हूं कि आप लोग अपना जो online form है वो किस तरीके से कैसे भरेंगे। तो इसकी ये ऑफिशियल साइट है, इस वाली साइट पर आप लोगों को आना होगा। ये जो ऑफिशियल साइट आप लोगों के सामने यहाँ पर दिखाई दे रही है लॉगिन वाली, इस वाली साइट पर आप लोगों को आना होगा। जब इस वाली साइट पर आप लोग आएंगे तो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन आप लोगों के सामने दिखाई दे रहा है। इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा, क्योंकि आप लोग पहली बार form भर रहे हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन वाले form पर आपको रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। तो इस वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो इस तरीके का आएगा। Please select the state you belong, <clears throat> मतलब आप लोगों की जो स्टेट होगी वो चूज करनी होगी कि आप किस स्टेट से आते हैं। वो स्टेट चूज करने के बाद नेम ऑफ कैंडिडेट, आप लोगों को अपना जो नाम होगा वो डालना होगा। नाम डालने के बाद डिवीजन यूनिट, तो मैंने आपको बताया यहाँ से डिवीजन जो होगी वो चूज कर लेंगे, किस डिवीजन के लिए आप लोग इसका जो form है वो भरना चाहते हैं। यहाँ सारी डिवीजनें दिखाई गई हैं, जिस भी डिवीजन के लिए आप डालना चाहते हैं वो यहाँ से चूज कर लेंगे। चूज करना है कम्युनिटी आप चूज कर लेंगे, मतलब किस कैटेगरी से आप आते हैं, आपका धर्म कौन सा है वो धर्म चूज कर लेंगे। पीडब्ल्यूडी से है तो यस कर देंगे, नहीं तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। एक्स सर्विसमैन अगर हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। उसका डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को डालनी होगी, डेट ऑफ बर्थ डालने के मोबाइल नंबर डालना होगा, ईमेल आईडी डालनी होगी, रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे रजिस्टर नाउ वाले पे, अब आप देखेंगे success, please note your login detail, your registration number, your password. इस तरीके से आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जो होगा वो दिखाई दे जाएगा आपके मोबाइल पर, और मेल पर भी इसका जो मैसेज होगा वो आ जाएगा। अगर by chance suppose then message नहीं आता है तो आप लोग इस रजिस्ट्रेशन नंबर को और इस पासवर्ड को नोट करके रख सकते हैं, क्योंकि आगे की जो प्रक्रिया होगी वो यहीं से होगी। अब आप लोगों को फिर से लॉगिन वाली जो साइट होगी वहां पर आपको जाना होगा। रीडायरेक्ट टू लॉगिन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ से भी आप लोग डायरेक्ट जा सकते हैं। तो लॉगिन वाले ऑप्शन पर जब आप लोग जाएंगे तो स्टेप वन कंप्लीट हो जाएगा, स्टेप टू कैंडिडेट लॉगिन। अब आप लोगों को रजिस्ट्रेशन नंबर डालना, पासवर्ड डालना होगा, कैप्चा डालना होगा और लॉगिन करना होगा। जब लॉगिन करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ दिखाई दे रहा है your final registration is pending. ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर आप लोगों को जो डिटेल होगी वो भरनी होगी। सबसे पहले आप लोगों को अपना जो जेंडर होगा वो चूज करना होगा। जेंडर चूज करने के बाद पिताजी का जो नाम होगा वो भरना होगा, भरने का आधार नंबर डालना होगा, और आइडेंटिफिकेशन मार्क डालने होंगे। नेशनलिटी जो है वो नेशनलिटी आप लोगों को चूज करनी होगी। नेशनलिटी चूज करने के बाद ये मैंने बताया आइडेंटिफिकेशन मार्क डाल देंगे। Fill the address, permanent address डाल देंगे, स्टेट चूज कर लेंगे, डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेंगे, पिन कोड चूज कर लेंगे। परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम है तो इस वाले ऑप्शन पर टिक कर देंगे। टिक करने नीचे आएंगे, मैट्रिकुलेशन टेंथ की जो डिटेल होगी वो डालनी होगी, पासिंग ईयर भरना होगा, बोर्ड यूनिवर्सिटी में जाना होगा, कैटेगरी परसेंटेज वाइज थी या ग्रेड वाइज थी या सी जी पी वाइज थी वो चूज कर लेंगे। Total mark, mark obtain, percentage of mark, marksheet number डाल देंगे और यहाँ पर जो अपनी हाई स्कूल की मार्कशीट की होगी उसकी पीडीएफ जो होगी वो अपलोड कर देंगे। पीडीएफ साइज जो है वो पचास से सौ के बी के बीच होना चाहिए। ऐसी टेक्निकल क्वालिफिकेशन डिटेल होगी वो डाल देंगे। डिवीजन आप देख सकते हैं धनबाद, जिस ट्रेड के लिए आप भरना चाहते हैं वो ट्रेड डाल देंगे, मतलब जिस ट्रेड से आपने की है आईटीआई वो ट्रेड डाल देंगे। ईयर ऑफ पासिंग, आपने आईटीआई किस साल में पास की थी, कितने नंबर आपके आए, वो टोटल पूर्णांक कितने का था, कितने नंबर आपके आए थे, परसेंटेज अपने आप आएगी। नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट, यहाँ पर आप लोगों को अपने कॉलेज का, विद्यालय का नाम डालना होगा। नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट नंबर आप लोगों को डालना होगा। सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी चूज करनी होगी, एनसीवीटी है, एससीवीटी है, और यहाँ पर आप लोगों को अपनी आईटीआई का सर्टिफिकेट होगा वो अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद नीचे आप लोग आएंगे, आप लोगों को दिखाई देगा अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट। यहाँ पर आप लोगों को अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा वो अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद नीचे आप लोग आएंगे और तो आप लोगों को यहाँ पर नीचे आपको फोटो का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप लोगों को अपना जो फोटो होगा वो अपलोड करना होगा। फोटो के बाद नीचे आप लोगों के सामने ऑप्शन आएगा सिग्नेचर का, तो फोटो का सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। सिग्नेचर अपलोड करने के बाद बाएं हाथ का जो अंगूठे का निशान होगा वो आप लोगों को अपलोड करना होगा। ये तीनों नीचे डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड करने होंगे। यहाँ से मैं स्क्रॉल करते हुए आप लोगों को दिखा भी देता हूँ, जिससे आप लोग सही तरीके से इस चीज़ को समझ सकें। तो मैं यहाँ से नीचे स्क्रॉल कर लेकर ले जाता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया, पहले वाले में फोटो हो गया, दूसरे वाले में सिग्नेचर हो गया, तीसरे वाले में जो हो गया वो बाएं हाथ के अंगूठे का जो निशान है वो आप लोगों को अपलोड कर देना है। ये चीज़ मैंने आप लोगों को पहले ही बता दी। अब स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, नीचे जब आप लोग आएंगे तो आप लोगों के सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। डिक्लेरेशन पर टिक कर देंगे, अपडेट नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही अपडेट नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब जब इंटरफेस आएगा तो यहाँ से स्क्रॉल करते हुए आप लोगों को नीचे आना होगा। ये सारी डिटेल जो भी आप लोगों ने भरी थी वो सारी डिटेल यहाँ पर आप लोगों को भरी हुई इस तरीके से दिखाई देगी। जो भी डिटेल भरी थी वो आप देख सकते हैं। अगर आप डिटेल में कोई सुधार करना चाहते तो I want to change some detail पर क्लिक करेंगे। अगर नहीं आपकी डिटेल सही है तो सबमिट वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन क्लिक करेंगे, यहाँ से ओके करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो इस तरह का आएगा, your application is submitted successfully. अब आप लोगों का जो form है वो सही तरीके से भरा जा चुका है। इसको यहाँ से ओके करेंगे। ओके करने के बाद।
नीचे आएंगे, डाउनलोड एंड प्रिंट का ऑप्शन आएगा, इस पर डाउनलोड यहाँ से आप क्लिक करके आप लोग अपना जो form है वो प्रिंट कर सकते हैं, पीडीएफ बना सकते हैं, जो भी चाहें वो आप लोग कर सकते हैं। करने के बाद अब मैं आप लोगों को इसमें स्टेटस दिखाऊंगा कि आप लोगों का form जो है वो सही तरीके से भरा गया है या नहीं भरा गया। वो चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप लोगों को यहाँ से फिर से बैक जाना होगा, आप लोगों को दोबारा फिर से लॉगिन वाली जो साइट होगी उस साइट पर आप लोगों को पहुंचना होगा। साइट पर पहुंचेंगे, लॉगिन करेंगे तो आप लोग देखेंगे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट, इस तरीके का जो इंटरफेस होगा आप लोगों के सामने दिखाई देगा। अब आप लोगों का जो form है railway ECR RRC Patna apprentice का, उसका जो form है अब सही तरीके से भरा जा चुका है। तो मैंने आप लोगों को पूरा प्रोसीजर बता दिया कि railway RRC ECR RRC Patna apprentice की जो भर्ती है उसका form आप लोग किस तरीके से कैसे भरेंगे, सारा तरीका मैंने आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझा दिया है। तो आप लोगों को अगर मेरे द्वारा बताया गया ये तरीका पसंद आया हो तो आप लोग वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर भी जरूर करना और आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आप लोगों को मेरे द्वारा बताई गई जानकारी कैसी लगी। बाकी अगर आप लोगों को कोई समस्या आती है, कोई डाउट्स हैं तो आप लोग मुझसे कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।